यह पौधा है WelwitschiaMirabilis. अठारह में पादप वैज्ञानिक फ्रेडरिक वेलविच का ध्यान इसके अध्ययन की ओर आकर्षित हुआ था। फ्रेडरिक वेलविच से ही इसे अपना वैश्विक नाम मिला, WelwitschiaMirabilis, जो NamibDesert में नमीबिया और अंगोला के किनारे पाया जाता है। यह पौधा अपने अनोखे रूप के कारण मशहूर है। इसमें केवल दो ही पत्तियां आती हैं, जो उसे सैकड़ों हजारों वर्षों तक जीवित रखती हैं। ये पत्ते लगभग 1500 वर्षों तक बढ़ते रह सकते हैं। अफ्रीकी इसे ट्वीब्लार कानीडूड, यानी दो पत्तियां जो कभी नहीं मरती, नाम से बुलाते हैं। वैज्ञानिकों के अनुसार पत्तियां इसके तने का भी काम करती हैं। इनमें ताज़ा कोशिकाओं का निर्माण होता है। WelwitschiaMirabilis डायोशियस होता है, यानी कि पुरुष और मादा पौधे अलग अलग होते हैं। पुरुष पौधे पर पोलन कोन होते हैं, जबकि मादा पौधे प्राचीन बीज बनाते हैं। यह पौधा वास्तव में प्राचीन है और उसकी असाधारण उम्र का।